Zaika India ka YouTube channel पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दाल mooli ki sabzi की recipe. मूली के पत्ते और दाल के बहुत से हेल्थ बेनिफिट्स हैं और आसान सी recipe के साथ बहुत ही Healthy सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। इस सब्जी को बनाने के लिए हमने सोक की हुई मूंग की दाल ली है। तो हमने इस कप से मेज़र करके 1 कप छिलके वाली मूंग की दाल ली और इसे हमने 1 घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। फिर हमने इसे अच्छे से वॉश करके इसके सारे छिलके अलग कर लिए हैं। और इसी के साथ हमने यहाँ पर 250 ग्राम मूली के पत्ते लिए हैं। इन पत्तों को हमने अच्छे से वॉश कर लिया और इनको हमने बारीक काट लिया है। और अब हमने प्रेशर कुकर में 4 tbsp तेल गरम कर लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे 1 tbsp बारीक कटा हुआ लहसुन। इस सब्जी में लहसुन का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो आप इसे ज़रूर से ऐड कीजिएगा। लहसुन का कलर गोल्डन ब्राउन होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया और अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1 tsp जीरा। जीरे के चटकने के बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो हमने 2 मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक काट लिया है। टमाटर के सॉफ्ट होने तक हम इसे तेल में 2 से 3 मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमने इसे तेल में फ्राई कर लिया और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे हाफ tbsp लहसुन का पेस्ट। और लहसुन का कच्चापन दूर होने तक 1 से 1.5 मिनट तक हम इसे तेल में फ्राई करेंगे। और अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि हाफ tsp हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, 1 tsp धनिया पाउडर और 1 tsp लाल मिर्च पाउडर। इसे मिला लेंगे और इसी के साथ इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके लो फ्लेम पर इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे। तो लो फ्लेम पर 5 से 7 मिनट तक हमने मसालों को अच्छे से भून लिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें से तेल भी रिलीज़ होने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें mooli ke patte ऐड कर देंगे। दाल मूली की इस सब्ज़ी में हमने सिर्फ मूली के पत्तों का इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहें तो mooli ke patte और मूली की आधी-आधी क्वांटिटी भी ऐड कर सकते हैं। और इसमें आधा कप पानी ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। पानी की क्वांटिटी हमने यहाँ पर कम रखी है क्योंकि पत्तों में से इसका पानी रिलीज़ होने लगेगा। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने तक हम इसे पकाएंगे।
हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने तक हमने इन पत्तों को पका लिया है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे और लीड को खोल लेंगे। अब हमने गैस की फ्लेम को फिर से ऑन कर दिया है और जो हमने मूंग की दाल सोक करके रखी हुई है वो इसमें ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे। तो इस सब्ज़ी को बनाते वक्त हम पहले पत्तों को एक प्रेशर आने तक मसालों के साथ अच्छे से पका लेंगे, फिर हम इसमें दाल ऐड करेंगे। अगर हमने पत्तों के साथ ही दाल ऐड कर दी तो दाल इसमें पूरी तरह गल जाएगी। दाल मूली की ये सब्ज़ी थोड़ी खड़ी ही अच्छी लगती है, यानी कि इस सब्ज़ी में हम दाल को ज़्यादा नहीं गलाएंगे। तो अब हम इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे तब तक पकाएंगे जब तक दाल गल ना जाए और इसका जो पानी है वो पूरी तरह ड्राई ना हो जाए। और बीच-बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे। दाल के गलने तक और इसका पानी ड्राई होने तक हमने इसे लो फ्लेम पर 20 से 25 मिनट के लिए पका लिया है। इस सब्ज़ी में हमने दाल को सिर्फ 90% तक ही गलाया है, क्योंकि इसी तरह ये सब्ज़ी बहुत बढ़िया लगती है। और अब हमारी दाल mooli ki sabzi सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो देखा आपने, आसान सी रेसिपी और बेसिक इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करके कितनी बढ़िया, Healthy और टेस्टी दाल mooli ki sabzi बनकर तैयार हुई है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।